नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NMF News पर। मैं हूं आपके साथ रोहित। सुप्रीम कोर्ट से योगी सरकार को बड़ी राहत मिली है क्योंकि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर एक बड़ा फैसला आया है और हाई कोर्ट ने जो आदेश दिया है उस आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। दरअसल उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में लगातार ये आरोप लगाए गए कि घोटाला हुआ, आरक्षण का हक मारा गया दलित वंचितों का, ओबीसी का, इसको लेकर प्रदर्शन हुआ और भीम आर्मी के चीफ, आजाद समाज पार्टी के मुखिया, नगीना से नए नए सांसद बने चंद्रशेखर ने भी इस मुद्दे को खूब उठाया, अखिलेश यादव ने भी इस मुद्दे को खूब उठाया और जब हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि मेरिट लिस्ट फिर से तैयार की जाए और जिनका हक मारा गया है उन्हें उनका हक दिया जाए, तो फिर दूसरा पक्ष भी धरने पर बैठ गया और सामान्य वर्ग भी लगातार धरना प्रदर्शन करने लगा और कहने लगा कि अगर अब हमारे साथ जाति हुई तो फिर ठीक नहीं होगा। इस बीच मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा आदेश जारी कर दिया है। जी हां, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला योगी सरकार के लिए बड़ी राहत लेकर आया है। दरअसल आरक्षण को लेकर जिस तरीके से उनहत्तर हजार उत्तर प्रदेश में सहायक शिक्षक भर्ती का मामला हाई कोर्ट पहुंचा, उसके बाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया और कहा कि नई मेरिट लिस्ट तैयार की जाए, जिसके बाद सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंची और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि फैसले पर हम रोक लगाते हैं, दोनों पक्षों से जवाब मांग लिया है सुप्रीम कोर्ट ने और इसके बाद आगे अब देखा जाएगा क्या कुछ फैसला आता है। फिलहाल के लिए योगी सरकार के लिए बड़ी राहत वाली खबर है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले पर रोक लगाई है जिसमें सरकार को इस भर्ती की मेरिट लिस्ट रद्द करने और तीन महीने में दोबारा तैयार करने का आदेश दिया गया था। 25 सितंबर तक रोक लगाई गई है। साथ ही एससी ने उत्तर प्रदेश सरकार और हाईकोर्ट के पक्षकारों को नोटिस भेजकर अधिकतम सात पन्नों का लिखित जवाब भी मांग लिया है। वैसे में सवाल उठ रहा है कि अगर नई मेरिट लिस्ट बनेगी तो जो अभ्यर्थी चुने गए थे, टीचर बने थे, उनकी नौकरी जाएगी या बचेगी जो मेरिट लिस्ट से बाहर होंगे। नई चयन सूची तैयार होने से पिछले चार सालों से नौकरी कर रहे हजारों शिक्षकों के सामने भी अब ऐसी स्थिति उत्पन्न है कि वो भी धरना प्रदर्शन करने को मजबूर हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जिस तरीके से उनहत्तर हजार सहायक शिक्षकों की नई मेरिट लिस्ट तैयार करने का आदेश दिया था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाया है, अगर उसी आदेश को आगे कंटिन्यू सुप्रीम कोर्ट रखता है तो फिर बड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि तीन महीने के अंदर नई मेरिट लिस्ट योगी सरकार को तैयार करनी होगी। इसमें आरक्षण के नियमों और बेसिक शिक्षा नियमावली के तहत करने के आदेश दिए गए। इसका सीधा असर सामान्य वर्ग पर पड़ने की संभावना है। आगे की जिस तरीके से नियमावली आएगी उस पर देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट किन आधार पर यह फैसला सुनाता है और जो लोग नौकरी कर रहे हैं, क्या उनकी नौकरी बचती है या फिर जाएगी, ये भी बड़ा सवाल है। नौकरी जाने या ना जाने वाली इस बात पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मौजूदा सत्र में किसी भी कार्यरत सहायक शिक्षक की नौकरी नहीं जाने की ओर इशारा किया। कोर्ट ने कहा था कि अगर किसी कार्यरत सहायक शिक्षक पर विपरीत असर पड़ता है तो मौजूदा शैक्षणिक सत्र का लाभ दिया जाएगा ताकि छात्रों की पढ़ाई पर खराब असर न पड़े। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट की अगली सुनवाई अब 25 सितंबर को होनी है। यानी नौकरी जाने का खतरा फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा है, कुछ ना कुछ उपाय माननीय कोर्ट निकालेंगे और योगी सरकार अब अपना लिखित जवाब सात पन्नों का जल्दी ही सुप्रीम कोर्ट को देगी और सुप्रीम कोर्ट उसके बाद फैसला सुनाएगा। फिलहाल उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जो फैसला इलाहाबाद हाई कोर्ट की पीठ ने सुनाया था, जिसमें कहा गया था कि मेरिट लिस्ट को रद्द किया जाए और नई मेरिट लिस्ट तैयार किया जाए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट पहुंची योगी सरकार और योगी सरकार के जब सुप्रीम कोर्ट पहुंची तो सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी है, जिससे योगी सरकार को बड़ी राहत मिली है। आगे जो इस खबर पर अपडेट आएगी इस मामले पर आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बने रहेगा हमारे साथ। नमस्कार।